बहुत बहुत स्वागल है आपका, thank you very much for coming to the session, तो आज की practice हम शुडू करते हैं, देखें आज के session में हम करेंगे कुछ daily use के sentences की practice, और सिर्फ sentences नहीं है, 300 करीबन situations होती है, उनके हिसाब से ready made sentence structure होता है, अगर situation में sentence start करना आ गया, तो समझ लीजे पूरी English आपको आ गई, उन structures की हम यहाँ practice करेंगे कि इस situation में sentence कैसे बनेगा, structure ready made होता है, फिर उसमें बीच में बंदे का नाम और बंदे का काम बदल दिया जाता है, उसी को fluently उसी तरीके से English बोली जाती है, जहां तक grammar का सवाल है, कुछ सीखने का नहीं है, पचास grammatical rules होते हैं, कुल मिला करके, और सारे के सारे आपको आते हैं, that's why whatever you hear in English, you understand everything, समझ में आ रहा है, तो सीथी सी बात है, कि आपको आती है, अब आपके सामने कोई अरभी बोलने लगे, एक भी शब्द समझ नहीं आएगा, क्योंकि कुछ भी नहीं आता, तो English समझ में आ रहा है, तो समझ लीजे, आती है, बो whatever you see on the screen in English, you repeat every sentence after me loudly, जूर से बुलके practice करिए, देखिए, महंगाई बढ़ती जा रही है, एक idiomatic तरीगे से इसको कहा गया है, तारे शब्दों को using नहीं करना है, बिल्कुल, simple तरीगे से, inflation is on the rise, and income is decreasing, on the rise, बस ये चीज़ याद रखनी पढ़ती है, the inflation is on the rise, and income is decreasing, याने की कमाई घटती जा रही है, देखिए, जा रही है, little translation नहीं करेंगे, महंगाई बढ़ती जा रही है, कमाई घटती जा रही है, तो ये चीज़े होती है, अब इसमें हमें अगले sentence को समझे, फिर compare करके देखिए, कि दिक्कत हम कहां करते हैं, क्यों अटक जाते हैं, बोलते से ह अगला sentence है, कि prices are rising, and income is shrinking, prices are rising, and income is shrinking, बिल्कुल सेंपल, देखिए, basic ही grammar है, लेकिन लहजा पता होना चाहिए, कि इस तरीके से बोला जाता है, prices are rising, याने की कीमतें बढ़ रही है, income is shrinking, income shrink होती जा रही है, मतलब कम हो जाना, संकुचित होता जाना, सिकुड जाना, so inflation is on the rise, या फिर prices are rising, दो तरीके से हमने इसको कह दिया, और अगर इसी sentence को कहने का कोई तरीका आपके mind में आता है, तो please अपने sentences आप comment section में लेके, आपके sentences ठीक होंगे, then I'll give you a like, और गलत होंगे, तो हम उनको correct कर देगे, right, look at the next sentence, पता नहीं आगे क्या होगा, अब देखिए, situation सम sentence तो translation के हिजाब से match कर रहा है, लेकि 90% cases में sentences match नहीं करते हैं, I'm worried about the future, कि भाया बढ़ी tension हो रही है मेरको तो, महगाई, बढ़ती जा रहा है, the inflation is rising day by day, the inflation is increasing day by day, rising, increasing, और भी कई सारे word इस्तमाल किये जा सकते हैं, so पहले हम एक website बनाने के 15,000 रुपे लेते थे, मेरा website का पहले हम एक website बनाने के 15,000 रुपे लेते थे, और अब कोई 3,000 भी नहीं देता है, यह चीज हमको बोलने हैं, यह चोड़े-चोड़े sentences हैं, दिखिए, earlier यहां से पता होना चाहिए, जब हम compare करके बता रहा है, कि पहले और अब, तो earlier से हम start करेंगे, right, और date पे भी आते हैं अगर date को compare कर रहे हैं, कि 2010 में ऐसा, 2005 में ऐसा, तो उसके हिसाब से sentence बनना चाहिए, तो यह चीज़े हमको सीखनी होती हैं, so earlier, we used to charge 15,000 रुपे for a single website, एक website के हम 15,000 रुपे लिया करते थे, कब earlier, और अब कोई 3,000 भी नहीं देता, अब कोई 3,000 भी नहीं देता, पहले मैं मैं लिखता हूँ, फिर आप दोनों sentences को साथ में बोलिएगा, मेरे साथ में, okay, so, no one, no one even pays 3,000 for the same now, याने कि उस website के अब कोई 3,000 भी नहीं देता है, so what, earlier, we used to charge 15,000 रुपे for a single website, and no one even pays 3,000 रुपे for the same now, अब उसके कोई 3,000 भी नहीं देता है, एक बार और repeat करिए, देखे ग्रामर का कोई कसूर नहीं है, क्योंकि ग्रामर वाकी बहुत आसान है, सारा का सारा खेल है, structures का, right, इनको आप repeat करिए, और इनको सीखना है आपको, तो समझ लेजे, fluency आती चले जाएगी, और translation की आदत को छोड़ना है, तो ज़्यादा-दर customer ऐसे आते हैं, जो कहते हैं, क customer ऐसे आते हैं, कि मैंने website बना लिये, बस थोड़ा सा काम बाकी है, right, इस तरीके से, most of the customers we get often say, I have built the website myself, मैंने, I have built the website myself, just need a little assistance, right, थोड़ा सा काम बाकी है, देखे, ये चीज है, जिसको हमें निकालना है, translation को निकालना है, situation को समझना है, उस situation के हिसाब से English बोलनी है, right, कि situation में क्या word है मेरे पास, उस word को कैसे मैं sentence में fit कर दूँ, so most of the customers we get often say, थोड़ी बहुत grammar आपको पता होने चाहिए, जब हमने customers कह दिया है, तो often say का इस्तमाल करेंगे, तो इतनी basic grammar तो आपको पता ही होगी, अब देखे, इसी चीज को दूसरे तरीके से, और idiomatic तरीके से बोल need a little assistance, कैसे, kind of customers we get these days are like, यानि उनका behavior ऐसा होता है, are like, I was like, he was like कहते है न, कि उसका behavior पर indicate कर रहे होते हैं, जैसे इसको एक sentence में use करके देखे, कि जैसी मैं बजार से आता हूँ, wife कहती है, लाव पैसे, तो idiomatic तरीके से अगर हम इसको कहेंगे, so whenever I return from the market, my wife is like, give me the money, my wife says, give me the money, my wife asks for money, sentence भी बना सकते हैं, लेकिन जो idiomatic तरीके से expression देना है, so whenever I return from the market, my wife is like, give me the money, getting the point, तो वो situation के हिसाब से, वो exact feeling को express करना सीखना होता है, यह 300 करीबने structures होते हैं, look at the next sentence, बताओ कितने पैसे लोगे, मतलब जो customer आते हैं, वो कह देते हैं, बताओ, कितने पैसे लोगे, I built the website myself, just need a little assistance, तोड़ा सा मुझे मदद की ज़रूराद, बताओ, कितने पैसे लोगे, tell me, what's your charge, tell me, what do you charge, tell me, how much do you charge, right, 100 तरीक से एक बात को कहा जा सकता है, सुन-सुन के समझ में आ जाएगी, अब उन्हें कौन बताए, कि जितना टाइम, नई website बनाने में नहीं लगता, जितना टाइम, नई website बनाने में नहीं लगता, उससे जाधा पुरानी website को ठीक करने में लगता है, अगर आपको starting आती है sentence की, structure बता है, तो वो आजत में आ जाएगा, कितना easy है, देखो, simple, उन्हें कौन बताईए, तो simple हो गया, how to tell them, right, उन्हें कैसे बताए, how to tell them, याद क ठीक करना, fixing an existing website takes more time than creating a new one, then creating a new one, याने की fixing an existing website takes more time than creating a new one, इस तरीके से हो गया, अब इसी चीज़ को थोड़ा सा और अलग तरीके से कहना आना चाहिए, वो अलग structure है, it takes more time to fix a website, it takes more time to fix an existing website, it से start कर सकते है, it takes more time to fix an existing website than creating a new one, right, तो बहुत छोटा छोटा सा अंतर होता है, उसी को सीखना है, यह sentence आपको situation के हिसाब से याद आ गया, अब मानके चलिए, इसी के basis बे अब आपको कहना पड़े, कि English लिखना आसान है, बोलना मुश्किल है, यहां comparison कर रहे है, right, speaking in English is easy, but writing is difficult, तो वहां स start करना कैसे आएगा, जब आप दू-चार situation में बोलेंगे इस प्रकार के sentences, सिर्फ सुनना नहीं है, पार्टिसिपेट करा करें, अगला sentence देखिए, और एक sentence से कभी भी logic समझने की कोशिश नहीं करनी है, 200 से ज़्यादा वीडियो अप्लोडेड है हमारे चैनल में, 300 structures होते है अब कई बार repeat करें हुए, अब आपने ये सुन लिया, समझ आया तो अच्छी बात, नहीं समझ में आया, तो आप इसको छोड़ दो, सुन लिया अपने अगले session में, फिर से आप दूसरी situation में इसी structure को सुनेंगे, तो धीरे धीरे logic समझ आता चला जाएगा, एक sentence के पीछे पढ़ना है कि इसका rule क्या है, ऐसा क्यों बोला जा रहा है, what the point, so, खेर आप अपना बताओ, अब जैसे मान के चली मैंने अपने business की हालत बता दी, अब मुझे दो sentences कहने है, अब अपना बताओ, आपका business कैसा चल रहा है, आप अपना बताओ, आपका business कैसा चल रहा है, चलो यानि कि वो disconnection है, मैंने जो बताया, अब तक, anyway, what about yours, business के बारे में पूछ रहा है, अगर हम उसी यह कहा दे, what about you, तो उसकी personal condition हमने पूछ ली, what about yours, यानि आपके business का क्या हाल चाल है, right, what about yours का literal Hindi translation करके देखिए, कोई translation ही नहीं है, situation बोली जाती है, ना कि sentences बोले जाते है, अब उसके बाद में, how is your business doing, what about yours, how is your business doing, आपका business कैसा चल रहा है, अब doing के जगा going लगा दो, what about yours, how is your business going, आपका business कैसा चल रहा है, right, look at the next sentence, पिछले पांस सालों में business बड़ा है या कम हुआ है, या कम हुआ, या last sentence है, बना के जाएए, सुनके जाएए, जाएए, मत पर द बड़ा है, या कम हुआ है, देखे, स्टार्टिंग आने चाहिए, has it grown or shrunk in last 5 years, has your business grown or shrunk in last 5 years, एक logic है, हमारे life's classes में होता है, क्या है, मैं ऐसी ऐसी चीज़े ही discuss करते है, बैठ करके, जिस भी sentence में has use कर लिया, has, have, had, कहीं भी use हो गया, तो third form का इस्तमाल होगा, बस को लिम अब आएगा, जब आप real situation में practice करेंगे, और उसके लिए अब हमारी life classes रेटेंट कर सकते हैं, हमारा practice group join कर सकते हैं, 230 participants होते हैं, उनके साथ real situation में बाते करेंगे, उनके sentences सुनेंगे, अपने बोलेंगे, phone पे बाते करेंगे, तो आदत में आ जाएगे English, English आपको पहले ही आदत में डालनी हैं, तो group को join करिए, live classes में आईए, fees की बिल्कुल चिंता मत करिएगा, इसके बारे में feedback दीजेगा कि कुछ इससे समझ में आया या नहीं आया, फिर मिलेंगे एक नए session के साथ, till then, bye